Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो NAVODAYA AND SANIK विद्यालय प्रवेश परीक्षा छोटे बच्चों के लिए जो हुआ करती है क्लास सिक्स में एंट्री के लिए, आज वहाँ का टॉपिक हम कंटिन्यू कर रहे हैं। कुछ दिन तक अभी क्लासेस नहीं आई थी, परंतु आज हम फिर से यहाँ पर कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लासेस को। तो आज की क्लासेस में जो सबसे पहला मैं टॉपिक आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ वो है finding x. Okay, finding x. X का मतलब क्या होता है? एक्स का मतलब होता है अननोन। एक्स का मतलब क्या होता है? अननोन। अननोन का मतलब होता है जो आपको पता ना हो। इसे हिंदी में वैसे अज्ञात बोलते हैं, और अज्ञात का मतलब होता है जो आपको पता ना हो। ओके, तो अननोन को हिंदी में क्या बोलते हैं? अज्ञात। और इट मीन्स जो आपको पता ना हो, जो आप जानते ना हो, ठीक है ना, जो आपको पता ना हो, आपको पता ना हो। तो बच्चों एक्स बहुत कमाल की चीज़ है। मैथ्स में एक्स जो है आपको बहुत कमाल की चीज़ है। जो चीज़ आपको मैथ्स में पता नहीं है उसको आप एक्स मान लो। जो चीज़ आपको पता नहीं है आप उसको क्या मान लो? एक्स मान लो, और उसके बहुत सारे क्वेश्चंस में आपके आंसर आ जाएँगे। तो अब हम यहाँ एक्स की प्रॉब्लम पढ़ेंगे, और एक्स की प्रॉब्लम्स को जानने के पहले कुछ आपको रूल समझने पड़ेंगे। उन रूल को समझिए। ओके, और एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ बच्चों कि ऐसी मैथमेटिक्स जहाँ पर एक्स इन्वॉल्व होता है, कौन इन्वॉल्व होता है? एक्स। मैथमेटिक्स की वो ब्रांच, मैथमेटिक्स का वो पार्ट जहाँ पर बच्चों एक्स इन्वॉल्व होता है ना, उस मैथमेटिक्स के पार्ट को बेटा बोलते हैं एल्जेब्रा। क्या बोलते हैं? एल्जेब्रा। तो मैथमेटिक्स का ये जो पार्ट होता है दोस्तों, ये एल्जेब्रा कहलाता है। इसको हम क्या बोलते हैं? एल्जेब्रा। तो मैथमेटिक्स में आपको एल्जेब्रा में एक तो आपको एक्स दिखेगा, एक्स के साथ आपको प्लस दिखेगा, आपको माइनस दिखेगा, आपको मल्टीप्लाई मिलेगा, और आपको क्या मिलेगा? डिवीजन मिलेगा। ओके, तो ये आपको सब चीज़ें मिलेंगी और आप इनके साथ खेलेंगे कूदेंगे, और मैथमेटिक्स का ये पार्ट कहलाता है एल्जेब्रा। तो मैं क्या बात कर रहा था? मैं बात कर रहा था कुछ रूल्स की। ओके, तो कुछ रूल्स जान लीजिए, उन रूल्स पर ये एल्जेब्रा आपका एक्स का काम करेगा, ठीक है ना। रूल्स ये हैं कि जैसे मान लीजिए आपके पास कोई इक्वेशन लिखा है x plus twenty five equals to fifty. Okay, x plus twenty five equal to fifty. आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो रूल ये है कि जो आपको निकालना है आप उसको अकेले कर दो। क्या कर दो उसको? अकेले। तो x को यहाँ अकेले छोड़ दोगे तो फिफ्टी तो उधर था ना, इधर कौन गया? ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव का चिन्ह क्या था? प्लस था, तो उधर जाके क्या कर दीजिए, इसको माइनस कर दीजिए, तो आंसर आ जाएगा x equal to fifty minus twenty five. जानते ही हो क्या? ट्वेंटी फाइव। तो x का आंसर कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव। मतलब क्या रूल बना कि अगर प्लस की चीज उस तरफ जाएगी इक्वल के तो क्या हो जाएगी? माइनस, और माइनस की चीज अगर उस तरफ जाएगी तो क्या हो जाएगी? प्लस हो जाएगी। ओके, माइनस की चीज क्या हो गई? प्लस हो गई। तो ये रूल्स आपने देख लिया। चलो एक और एग्जांपल देख लेते हैं।
एग्जाम्पल है x minus seven equal to fifteen okay x minus seven equal to fifteen तो x की वैल्यू कितनी होगी? X की वैल्यू होगी fifteen plus seven fifteen plus seven and fifteen plus seven equal to कितना होता है? ट्वेंटी टू होता है ना? हाँ ट्वेंटी टू होता है। तो इसको ट्वेंटी टू कर लो। बोलो क्लियर है? तो ये रूल्स याद रखिएगा, माइनस की चीज़ जो है उधर जाएगी, क्या हो जाएगी? प्लस हो जाएगी, और प्लस की चीज़ क्या हो जाएगी? माइनस हो जाएगी। अब आ जाओ भाई डिवीज़न और मल्टीप्लिकेशन में कि डिवीज़न वाली चीज़ क्या हो जाएगी। तो रूल याद रखो कि अगर कोई चीज़ मल्टीप्लाई में है, जैसे मान लो यहाँ पे थ्री इंटू एक्स है, अब यहाँ पे कोई निशान नहीं तो एक डॉट भी लगा सकते हो आप, ये मल्टीप्लाई में है। किसमें है?
Multi
मल्टीप्लाई में। अगर आपके पास लिखा है three x equals to twelve, three x equals to twelve, तो एक्स को अगर अकेला छोड़ोगे तो मल्टीप्लाई से ये चीज़ कहाँ चली जाएगी? डिवाइड में। मतलब याद रखना कि x के साथ जो मल्टीप्लाई होता है, मान लो x के साथ कोई नंबर a मल्टीप्लाई है और a सॉरी मल्टीप्लाई होने के बाद यहाँ पे क्या है? B है, तो जब इक्वल के दूसरी तरफ जाएगा तो b के कहाँ पे आ जाएगा? ये अपॉन में। कहाँ पे आ जाएगा? ठीक इसी तरीके से देखिए यहाँ पे थ्री एक्स इतना आ चुका है, अपॉन में आ गया है। चलो अब काट दो थ्री की टेबल पढ़ के, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो आंसर कितना आ गया? X equal to four. Answer कितना आ गया? एक्स इक्वल टू फोर। ठीक है ना बेटा, इसको पॉइंट मत समझना, ये डॉट है, डॉट मतलब मल्टीप्लाई, डॉट मतलब मल्टीप्लाई। कुछ लोग दिखाते हैं, कुछ लोग नहीं दिखाते हैं, तो आप चाहे इसको थ्री इंटू एक्स लिखें तो भी बात वही है, अगर आप इसको थ्री डॉट एक्स लिखें तो भी बात वही है। बट जब जब आप लोग बड़े हो जाओगे ना तो सीधे आप थ्री एक्स लिखोगे। क्या लिखोगे? थ्री एक्स। समझ में आ गया? तो ये हो गया। चलो अब डिवीजन वाला देख लेते हैं, बट डिवीजन के पहले एक और क्वेश्चन देख लेता हूं मैं। चलिए two fifty x equal to five hundred दिया है, two fifty x equal to कितना? 500। तो बताइए x की वैल्यू क्या होगी? तो फाइव एक्स को रोक लीजिए, ये 500 के अपॉन में कितना आ जाएगा बेटा? 250 से कितने बार कैंसिल होगा? टू टाइम्स, तो आंसर x इक्वल टू कितना हो गया? टू। आ गया समझ में ना? तो ये देखा आपने, जो मल्टीप्लाई की चीज़ होती है वो कहाँ चली जाती है? डिवीजन में। मल्टीप्लाई की चीज़ आपको कहाँ ले जानी है? डिवीजन में ले जानी है। ओके चलिए अब अगला कुछ करते हैं, अगला देखते हैं अगला किस तरीके से बनेगा। हाँ अगला रूल है कि जो चीज़ डिवीजन में वो मल्टीप्लाई में आ जाएगी। जैसे मान लीजिए x upon five equals to दिया आपको twenty five, x upon five equal to कितना है? ट्वेंटी फाइव। तो ये तो मैंने आपको बता रखा है ना कि जिसके डिनोमिनेटर में कोई नहीं है उसके डिनोमिनेटर में कौन है? वन। जो जिसके डिनोमिनेटर में कोई नहीं है, जैसे यहाँ ट्वेंटी फाइव के डिनोमिनेटर में कोई नहीं है तो आप इसके डिनोमिनेटर में क्या लेंगे? वन ले लेंगे। तो x equal to twenty five multiply by five, twenty five multiply by five, तो आंसर x इक्वल टू कितना हो गया? वन ट्वेंटी फाइव। कितना हो गया? ओके सो करेक्ट आंसर कितना आ गया? वन ट्वेंटी फाइव। ओके अब आप कहोगे सर वन कहाँ ले गए? अरे भाई तुम वन को रख भी दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वन का डिवाइड करने में आंसर क्या आता है? वही आता है। वन को डिवाइड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो आंसर कितना होगा? ट्वेंटी फाइव, वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है ना?
तो अब इस तरीके से आपके पास में इसमें बहुत सारे मिक्स क्वेश्चन भी आएँगे, आप उन मिक्स क्वेश्चन को देख लीजिए। जैसे मैं कुछ मिक्स क्वेश्चन आपको कराता हूँ, देखिए डिवीजन मल्टीप्लिकेशन एडिशन वाले कुछ मिक्स क्वेश्चन आपको आएँगे। जैसे मान लीजिए आपके पास क्वेश्चन आया three x minus five equal to twenty two, ये क्वेश्चन आ गया three x minus five equal to twenty two.
Twenty two
Question क्या रहेगा, एक्स की वैल्यू फाइंड करो। क्या फाइंड करो, एक्स की वैल्यू। तो कैसे फाइंड करोगे, सबसे पहले आपको एक्स को अकेला बनाना है। क्या बनाना है, एक्स को अकेला।
okay
तो पहले माइनस वाले को वहाँ भेजो, पहले किसको भेजोगे, माइनस वाले को, क्योंकि एक्स थ्री एक्स के साथ है ना, तो पहले तो थ्री एक्स बनाओगे ना तब तो एक्स निकलेगा।
minus
तो थ्री एक्स वाले को बनाओगे तो ये ट्वेंटी टू है, ट्वेंटी टू बस बोलो कितना हो जाएगा, प्लस फाइव, माइनस गया उधर क्या हो गया, प्लस फाइव, और यहाँ पे हो गया कितना थ्री एक्स इक्वल्स टू ये कितना हो गया twenty seven, twenty seven.
twenty seven
तो x equals to twenty seven upon में कितना हो गया थ्री, कितना हो गया थ्री, तो आंसर कितना हो गया नाइन।
three nine
तो आंसर x इक्वल टू कितना हो गया नाइन हो गया।
nine
डन। ओके, तो ये आपने देखा कि किस तरीके से हम, हमको जो है ट्रांसपोज प्रॉपर्टी बोलते हैं इसको, ओके, एक्स और वाई की, इस टाइप के क्वेश्चन आपको आया करते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन इसको उठाते हैं और एक और क्वेश्चन में देखेंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन करना है। जैसे मान लीजिए आपके पास क्वेश्चन आ गया है four x minus seventeen, four x plus seventeen is equals to twenty three, ये आपके पास क्वेश्चन आ चुका है। तो क्या करना, आपको एक्स की वैल्यू निकालने को बोली गई, तो यहाँ पे आप फोर एक्स को रोक लीजिए क्योंकि एक्स इसके पास में है इसलिए इसको रोकना है। Now twenty three और माइनस कितना कर दीजिए, सेवनटीन कर दीजिए। ओके, ट्वेंटी थ्री में से आपने सेवनटीन माइनस किया तो फोर एक्स, ट्वेंटी थ्री में से सेवनटीन माइनस करेंगे कितना आएगा, चार, फोर आएगा। और अब देखिए यहाँ पे जो फोर है वो एक्स के साथ किसमें मल्टीप्लाई में है। अगर कोई निशान नहीं होता है दो नंबर के बीच में तो क्या होता है उनके बीच में मल्टीप्लाई। ओके <clears throat> यस, यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हुई है, फोर नहीं है, यहाँ पे सिक्स लिखना पड़ेगा आपको, सेवनटीन सिक्स फोर्टी थ्री होता है। ओके, सो देखिए यहाँ पे कोई निशान नहीं है, मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई है, तो मल्टीप्लाई है, अब four into x equal to six है तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पे सिक्स बाई फोर, कितना हो जाएगा सिक्स बाई फोर। अब देखिए आप यहाँ पे से क्या कटेगा, तो ये भी टू की टेबल में आता है, ये भी टू की टेबल में आता है, मतलब इसमें कुछ कॉमन फैक्टर है। तो क्या है ये देखो अगली कॉमन फैक्टर, ये है टू इंटू थ्री और ये क्या है टू इंटू टू, तो टू से टू कैंसिल हो जाता है। अभी तो मैंने यहाँ पे ऐसा लिखा है, बट आप आदत बनाइए कैसे इसको डायरेक्टली काटने की, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, तो आंसर कितना आएगा थ्री बाई टू। ये किस फॉर्म में आ गया है, फ्रैक्शन की फॉर्म में। किसमें आ गया है, फ्रैक्शन। तो ये फ्रैक्शन की फॉर्म में आंसर आ चुका है। तो अगर आपका ऑप्शन फ्रैक्शन में होगा तो उसको फ्रैक्शन की फॉर्म में निकालिए। हो सकता है आपका ऑप्शन मिक्स्ड फ्रैक्शन में हो, किसमें हो, हाँ, तो अगर आपका ऑप्शन मिक्स्ड फ्रैक्शन की फॉर्म में है तो आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन भी निकालना पड़ेगा।
mixed
मैंने आपको पिछली क्लासेस में बताया था कि मिक्स्ड फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं, थ्री बाई टू को कैसे लिखा जा सकता है। थ्री बाई टू को लिखेंगे हम one raise to one by two, one S to one by two, ऐसे भी लिख सकते हैं, बट कैसे लिखते हैं देखो इसका तरीका क्या होता है। थ्री में टू को डिवाइड कर दो तो टू वन या टू और यहाँ पे आया वन बच गया। अब देखिए अब तो डिवाइड जाएगा नहीं, तो आप क्या बनाइए, वी बनाइए। तो इधर से बनाएंगे उल्टा वी, तो ये देखिए ये याद रहेगा आपको हमेशा। यहाँ से स्टार्ट किया तो वन इस टू है ना? फिर यहाँ पे क्या आया? वन और अपॉन में कितना? टू। तो ये बन जाता है one is to one by two. इसको बोलते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं इसको? मिक्स्ड फ्रैक्शन। और ये तो अपने पास में फ्रैक्शन है, ये ये कहलाता है मिक्स फ्रैक्शन। एक और तरीका आप इसको डेसिमल में दिखा सकते हो। तो डेसिमल के लिए आपको इसको कंप्लीटली डिवाइड करना पड़ता है। डेसिमल मैंने आपको सिखाया है थ्री बाई टू को डिवाइड करना। तो थ्री में आपने टू डिवाइड करना है तो कैसे डिवाइड करोगे? देखो टू वन या टू, यहाँ पे कितना बनेगा वन। अब इसके बाद डेसिमल लगाइए क्योंकि डिवाइड जाएगा नहीं। डेसिमल लगाने के बाद आपको क्या लगाने का लाइसेंस मिल जाता है? जीरो लगाने का। तो सबसे पहले एक जीरो लगाइए और देखिए ये जाएगा कितना, टू फाइव ज़ा टेन। तो इस तरीके से ये कंप्लीट हो गया। तो इसके तीन आंसर आप लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपके पास चाहो तो आप इसका आंसर देखो थ्री बाई टू लिख दो, चाहे तो आप इसका answer one S two one by two लिख दो, और चाहे तो कितना लिख दो वन पॉइंट फाइव। बट आपको ऑप्शन देखना पड़ेगा आपका ऑप्शन किस फॉर्म में है, ठीक है। तो ये x के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन हो गए। अब आइए देखिए कुछ और क्वेश्चन मैं कराता हूँ आपको x के। जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई क्वेश्चन है four x plus four x plus fourteen x okay minus का वन ट्वेंटी एट इक्वल टू मान लीजिए यहाँ पे दिया है कितना, फोर दिया है। ओके, मैंने ऐसे ही रैंडमली कोई क्वेश्चन दे दिया। Four x plus fourteen x minus one twenty eight equal to four. क्या फाइंड करना आपको? आपको क्वेश्चन दिया कि फाइंड एक्स, मतलब आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो एक्स देखिए किसके किसके पास में है, एक इसके पास में है और एक इसके पास में है, तो इनको आप लेफ्ट में रोक लीजिए। तो फोर एक्स और फोर्टीन एक्स ऐसे ही ऐसे ही रहने दीजिए, और फोर के साथ वन ट्वेंटी एट को इधर ले जाइए, तो ये माइनस की चीज़ है, इक्वल के उस तरफ आके क्या बन जाएगी, प्लस बन जाएगी। तो four x plus fourteen x कितना हो गया, एटीन एक्स इक्वल टू कितना हो गया, वन थर्टी टू। कितना हो गया, वन थर्टी टू, ठीक है ना। अब अपने 28 और 4 32 होता ना, हाँ बिल्कुल सही है, 132। अब देखो 18 के साथ x किस फॉर्म में, मल्टीप्लाई की फॉर्म में नहीं दिख रहा था तो मैंने डॉट से दिखा दिया कि ये दोनों किसमें, मल्टीप्लाई में है, और यहाँ पे 132 बैठा है। और मैंने आपको अभी कई बार बताया कि जो मल्टीप्लाई की चीज़ होती है वो किसमें जाती है, डिवाइड में। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 132 डिवाइड बाई 18। अब चलिए इसको काटना है आपको, तो किससे काटेंगे, देखिए 2 इसके यूनिट प्लेस में, मतलब ये भी इवन नंबर है और ये भी क्या है, इवन नंबर। इवन नंबर सारे दो से डिवाइड हो जाते हैं, ओके। तो ये भी दो से डिवाइड होगा, तो दो से काट दीजिए इसको। देखिए कैसे कटेगा दो से, तो 132 में 2 का डिवाइड करिए तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ओके वन बच गया, और यहाँ पर भी ट्वेल्व बच गया, ट्वेल्व तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ओके, मतलब ये कैंसिल हो गया, तो कितना बार, सिक्सटी सिक्स बार। और टू से काटिए कितने बार आएगा, नाइन बार। अब देखिए थ्री की टेबल में सिक्सटी सिक्स आएगा, बिल्कुल आएगा, थ्री से जाएगा, क्योंकि इन दोनों का सम कितना है, ट्वेल्व, इन दोनों का सम कितना है, ट्वेल्व। चलिए थ्री से काट दीजिए, तो थ्री से ट्वेंटी सिक्स कितने, थर्टी सिक्सटी सिक्स कितने बार, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, और अपॉन में थ्री थ्री जा कितना हो गया, नाइन। तो आंसर आ गया इसका ट्वेंटी टू बाई थ्री। तो ये आप इसका आंसर लिख सकते हैं ट्वेंटी टू बाई थ्री। बोलिए क्लियर है?
तो इस तरीके से कोई भी आपके पास में <clears throat> एक्सप्रेशन है, आप इसकी वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आइए देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी, नवोदय विद्यालय और आपके, आपके जो केंद्रीय विद्यालय और आपकी इसमें टेस्ट में, आर्मी स्कूल के टेस्ट में, सैनिक स्कूल के टेस्ट में। आइए कुछ क्वेश्चन करते हैं। जैसे देखिए ये क्वेश्चन पहला मैंने आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ। पहला क्वेश्चन जो है <clears throat> बहुत ही सिंपल सा आपके लिए मैं लेकर के आ रहा हूँ। क्वेश्चन लिखा है x upon twenty five equal to one ninety six upon x. कह रहा बताइए x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू क्या है। तो देखिए इसमें तो क्रॉस मल्टीप्लाई का फंडा लगेगा। क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब ये चीज़ यहाँ जाती है और ये चीज़ यहाँ जाती है। ओके, देखिए इक्वल के आजू बाजू अगर कोई चीज़ होती है तो क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब x का मल्टीप्लाई किसके साथ, x के साथ, और 25 का मल्टीप्लाई किसके साथ, 196 के साथ।
One ninety six
तो x इंटू एक्स कितना होता है, एक्स स्क्वायर। कितना होता है, एक्स स्क्वायर। याद रखिएगा x का अगर आप दो बार मल्टीप्लाई करते हैं तो एक्स स्क्वायर होता है, x का अगर आप तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, एक्स क्यूब होता है, क्यूब मतलब पावर थ्री, और x into x into x into x, अगर x को चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो x की पावर कितना, फोर। टू पावर के लिए फिक्स नाम है स्क्वायर, थ्री पावर के लिए फिक्स नाम है क्यूब, मगर चार पावर के लिए कोई फिक्स नाम नहीं है, इसलिए इसको पावर फोर ही बोलते हैं, ठीक है।
नहीं।
तो ये कितना आ गया, एक्स स्क्वायर या एक्स की power two equal to twenty five into कितना, वन नाइन्टी सिक्स। बोलिए क्लियर है, twenty five into one ninety six. अब देखिए यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है, और अब यहाँ से हमको स्क्वायर हटाना है। स्क्वायर क्या करना है, हटाना है।
हटा
तो जैसे ही मैं स्क्वायर हटाऊंगा तो ये जो टर्म लिखा है ये किसमें चला जाएगा, स्क्वायर रूट में। किसमें चला जाएगा, स्क्वायर रूट में। तो स्क्वायर यहाँ से हटता है, सामने वाले के ऊपर स्क्वायर रूट लग जाता है। तो 25 फाइव इंटू वन नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर रूट, दोनों का स्क्वायर रूट हो गया। और अलग अलग कर लीजिए, 25 का स्क्वायर रूट और 196 का स्क्वायर रूट, इसको बांट लीजिए। अब तो आपको पढ़ा पता होगा 25 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 5, और 196 का कितना होता है, 14, क्योंकि 5 का स्क्वायर 25 होता है और 14 का स्क्वायर कितना होता है, 196। तो इस तरीके से यहाँ पे 5 14 जा कितना हो गया, 70। तो आंसर x की वैल्यू कितनी आ गई है, 70। तो देखिए ऑप्शन में x की वैल्यू आपको 70 दिखाई रही होगी, उसी को आप टिक कर लीजिए। ओके, करेक्ट आंसर होगा x इक्वल टू कितना, 70, ठीक है ना। तो आपको सबसे पहली चीज क्या होनी चाहिए, आपको स्क्वायर पता होने चाहिए। आपको क्या पता होनी चाहिए, स्क्वायर पता होनी चाहिए। और स्क्वायर एक तरफ आप अपनी कॉपी में लिखिए और एक तरफ कॉलम में बनाइए square root. Okay, square root, ये दो चीजें आप अपनी कॉपी में नोट करके लिखिए। एक तो आप बनाइए स्क्वायर और दूसरा बनाइए स्क्वायर रूट, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। देखिए कैसे करेंगे, वन का स्क्वायर कितना होता है, वन। ओके, वन का स्क्वायर वन होता है और टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर। तो स्क्वायर करने से आप यहाँ से स्क्वायर से यहाँ पहुँचते हैं और स्क्वायर रूट करने से आप उल्टा पहुँचेंगे। उल्टा देखिए, वन का स्क्वायर रूट कितना होगा, पीछे जाइए वन हो जाएगा। फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा, टू हो जाएगा। ओके, देखिए थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन, तो नाइन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, थ्री। नाइन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा? थ्री। ऐसे करते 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 कहाँ तक आपको ट्वेंटी तक याद करना है? तो ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होता है? फोर हंड्रेड। कितना होता है? फोर हंड्रेड। और मैंने आपको क्लासेस में बताया था कि फोर हंड्रेड का स्क्वायर रूट कितना होता है? ट्वेंटी। कितना होता है? ट्वेंटी। तो ट्वेंटी देखिए स्क्वायर के लिए आपको स्क्वायर लगाना पड़ेगा और स्क्वायर रूट के लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा? इस तरीके का साइन लगाना पड़ेगा। इसको बोलते हैं स्क्वायर रूट। क्या बोलते हैं इसको? स्क्वायर रूट। क्लियर हो गया? तो ये स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपको बहुत अच्छे से बनने चाहिए क्योंकि इसके पक्के सवाल आएँगे। 101 परसेंट बिना इसके सवाल के पेपर आपका बनेगा ही नहीं, इसके सवाल आते ही आते हैं। चलिए अब इसके बाद प्रैक्टिस करते हैं हम लोग कुछ और। ओके, तो कुछ और क्वेश्चन में चलो कौन सा उठाया जाए क्वेश्चन। चलिए खैर आगे तो हम बढ़ेंगे, मगर उसके पहले मैं एक और तरीके से आपको बताता हूँ। अगर आप यहाँ पर प्रॉब्लम फील कर रहे हैं स्पेशली इस पॉइंट से, तो मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ। देखिए ये x का स्क्वायर है ना, और ये कितना लिखा है, ये लिखा आपके पास 25 फाइव इंटू वन नाइन्टी सिक्स। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, 25 किसका स्क्वायर होता है? 5 का, और 196 किसका होता है? 14 का स्क्वायर। अब देखिए ये x का स्क्वायर है, अगर आप इसको कंबाइन कर देंगे तो 5 इंटू फोर्टीन का ब्रैकेट लगा के क्या लगा सकते हैं? होल स्क्वायर, क्योंकि इसका भी स्क्वायर था, इसका भी स्क्वायर था, मैंने ब्रैकेट लगा के। अब स्क्वायर से स्क्वायर को क्या कर दीजिए? कैंसिल, तो आंसर आ जाएगा x equal to five into fourteen, तो आंसर आ गया कितना? 70। तो यहाँ पर आपको स्क्वायर रूट का साइन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो ये भी तरीका बहुत सही है, और जैसा आपको करना हो वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बी श्योर आपको एक से लेकर के ट्वेंटी तक के सारे के सारे स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपको याद होने चाहिए। अब चलिए बात कर लेते हैं क्यूब एंड क्यूब रूट की। Okay, cube and cube root, cube root. तो सबसे पहले देखिए वन का क्यूब कितना होता है? वन होता है। वन का क्यूब कितना होता है? वन, मतलब वन का आप क्यूब करोगे तो वन आ जाए। ओके, टू का क्यूब करोगे तो कितना आएगा? एट। ओके, तो टू से एट तक पहुँचने के लिए आपने क्या कर दिया? क्यूब कर दिया। और अगर आप एट से टू पहुँचना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा? क्यूब रूट। क्या करना पड़ेगा? क्यूब रूट। तो क्यूब रूट का निशान देखिए बच्चों ऐसा होता है, यहाँ पे थ्री लगाना पड़ता है। ओके, तो आप कहेंगे एट का क्यूब रूट कितना होगा? टू होगा। एट का क्यूब रूट कितना होगा? टू होगा। एट का अगर आप क्यूब रूट लेंगे टू होगा। अगर आप वन का क्यूब रूट लेंगे तो वन का क्यूब रूट कितना होगा? वन होगा। चलिए देखिए आगे, थ्री का क्यूब कितना होता है? थ्री का क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन। कितना होता है? Twenty seven. तो अगर आप ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट लेंगे तो कितना आएगा? थ्री आएगा। तो इसको अच्छे से परफेक्ट करने के लिए आपको एक काम करना है, वन से लेकर के ट्वेंटी तक, वन से लेकर टेन तक के आपको क्यूब याद करने हैं। मतलब वन का क्यूब, फिर टू का क्यूब, ऐसे ऐसे करते करते कहाँ तक के टेन के क्यूब आपको याद करने हैं। और टेन के क्यूब याद करने के बाद आपको फिर क्यूब रूट भी निकालना है। जैसे टेन का क्यूब कितना होता है? वन थाउजेंड। कितना होता है? वन थाउजेंड। अब इसका भी लिखना भी सीख लो। अगर आप वन थाउजेंड का क्यूब रूट निकालोगे तो बताओ कितना आएगा? टेन आएगा। ओके, तो क्यूब रूट करने पर क्या मिला? वन थाउजेंड। और इसको क्यूब रूट करोगे, क्यूब सॉरी क्यूब करने पर क्या मिला? वन थाउजेंड। और इसको क्यूब रूट करोगे तो क्या मिलेगा?
टेन मिलेगा। क्या मिलेगा? टेन मिलेगा। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही ना क्यूब निकालने में तो बिल्कुल मुश्किल नहीं है बच्चों क्यूब निकालना। क्यूब निकालना जैसे मान लो कोई नंबर आपके पास ए दिया है तो ए का क्यूब मतलब उसी नंबर को तीन बार मल्टीप्लाई कर दो। जैसे एग्जांपल देखो थ्री का क्यूब, तो थ्री का क्यूब मतलब थ्री को तीन बार multiply, three into three into three, तो थ्री इंटू थ्री कितना होता है नाइन, और नाइन इंटू थ्री कितना होता है ट्वेंटी सेवन, तो थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। अगर आप फोर के क्यूब की बात करोगे तो फोर का क्यूब मतलब four into four into four, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, और सिक्सटीन फोर जा कितना होता है सिक्सटी फोर, तो फोर का क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर। और इसी बात पे मुझे बता दो कि सिक्सटी फोर का क्यूब रूट कितना होगा, सिक्सटी फोर का क्यूब रूट कितना होगा बोलो? फोर, बिल्कुल सही, सिक्सटी फोर का क्यूब रूट होगा फोर। और सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा, देखो मैंने क्यूब नहीं लगाया है, सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा एट होगा। क्या होगा एट, क्योंकि आप जानते हो एट का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर, तो कंफ्यूज मत होना, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, इसलिए केवल अगर ये लगा रहे हो तो इसका मतलब होता है स्क्वायर रूट, और square root of sixty four equal to कितना एट, और अगर आप ये लिख देते हो तो इसका मतलब होता है क्यूब रूट, और ये कितना होता है फोर होता है, है ना। तो आपको ये तब बनेगा जब आपने पूरे के पूरे याद रख रखे हैं। तो आपका काम क्या है, वन से लेके टेन तक क्यूब और उसके क्यूब रूट आपको पता होने चाहिए। बोलिए क्लियर है ना। चलिए अब अगले क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या आया आपके एग्जाम में। तो आइए अगला क्वेश्चन हम आपके एग्जाम से उठाते हैं। देखिए क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है, मैं क्वेश्चन लिख देता हूं आपके सामने स्क्रीन पे। क्वेश्चन कह रहा है given 154 multiply by 18 multiply by 18 equal to 2772, 140 154 into eighteen equal to two seven seven two है। ओके, तो आपको वैल्यू निकालनी है किस चीज़ की, आपको वैल्यू निकालनी है find 27.72, okay, divide by 1.8। आपको इस चीज़ की वैल्यू निकालनी है 27.72 डिवाइड बाई 1.8। तो देखिए इसको कैसे करना है। तो डिवीज़न तो मैंने आपको सिखा रखा है, 27.72 और डिवाइड का मतलब क्या होता है अपॉन, क्या होता है अपॉन। इसको लिख दीजिए किसको 1.8 में। अब डेसिमल तोड़ने में तो आप लोग किंग हो चुके हैं, डेसिमल तोड़ने में तो आप लोग को मैंने सिखा रखा है। तो क्या करते हैं 27.72 का डेसिमल हटा लीजिए। ओके, कैसे ब्रेक होगा देखिए, डेसिमल ब्रेक कर दिया यहाँ से। ओके, 27.72 जो ऊपर वाला है उसका डेसिमल कहाँ ब्रेक होता है नीचे, और नीचे वाले का डेसिमल कहाँ ब्रेक होता है ऊपर। तो 27.72 अपॉन में देखिए डेसिमल की जगह क्या आया 1, और कितने जीरो आएंगे टू जीरोज आएंगे। नीचे 1.8 है तो इसका डेसिमल हटा दिया यहाँ से, तो बन गया 18, और यहाँ पर कितने जीरो आएंगे 1 आएगा और एक जीरो आएगा। बीच में मल्टीप्लाई लगाना ना भूलें, मल्टीप्लाई का साइन होता है। ओके, तो देखिए क्या बन गया ये अपने पास में, ये बन गया 2772 डिवाइड बाई कितना 18 मल्टीप्लाई बाई एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया कैंसिल, और ये आ गया वन अपॉन टेन। कितना आ गया वन अपॉन टेन। अब आपको इसकी वैल्यू चाहिए, ओके, अब आपको इसकी वैल्यू चाहिए। आप सोचेंगे भाई आपको क्वेश्चन में ये क्यों दिया था, अभी तक तो हमने कोई यूज़ नहीं किया है। अब आप बोलोगे सर डिवाइड कर दो, बट देखो आपको ये वैल्यू हेल्प के लिए दी गई है, क्योंकि अगर आप इसको डिवाइड करने जाओगे तो आपको बहुत सारा टाइम खराब हो जाएगा, बट आपको ये चीज़ हेल्प करने के लिए दी गई है। देखो आपको क्या चाहिए है, two seven seven two upon eighteen चाहिए कि नहीं चाहिए?
हाँ।
तो इसका यूज़ करके two seven seven two upon eighteen बना लो। तो भाई टू सेवन सेवन टू ऊपर है तो ऊपर रहने दो, 18 इसके साथ किसमें मल्टीप्लाई में है कि नहीं है?
डिवाइड में
तो मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में आ जाएगा। और बोलो यहाँ पर केवल कितना बचेगा, 154। कितना बचेगा, 154।
one
तो मतलब एक चीज़ क्लियर हो गई कि two seven seven two upon eighteen की जो वैल्यू है वो कितनी है, 154।
four
मतलब ये जो गोला है two seven seven two upon eighteen, इसकी जगह मैं क्या वैल्यू रख सकता हूँ बोलो, 154 multiply by one upon कितना, 10।
one fifty ten
जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे हम क्या मानते हैं, 1 मानते हैं।
one
अब चलिए आइए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मल्टीप्लाई करना बहुत आसान होता है, फ्रैक्शन का ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे। तो 154 अपॉन में कितना, 10।
ten
अब चलिए डेसिमल को हटा लेते हैं। कितने जीरोस हैं, एक जीरो, मतलब एक डिजिट के पीछे डेसिमल लगा दीजिए। आंसर कितना आएगा, 15.4। तो इसका करेक्ट आंसर आपको जो दिख रहा है देखिए 15.4 है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप डेसिमल यहाँ पे हटा सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए चलिए अगले क्वेश्चन में मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम सिखा रहा हूं जो कि राइट एंगल ट्रायंगल से रिलेटेड है। ओके, कौन से ट्रायंगल से? राइट एंगल ट्रायंगल से related. Okay, right angled triangle, right angle triangle क्या होता है? देखिए राइट एंगल ट्रायंगल, देखिए आपने देखा होगा एल शेप, आपने एल शेप देखा ना, एल, ये एल का शेप होता है। ये जो एल के बीच में, मतलब इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन और इसको बोलते हैं वर्टिकल लाइन। मैं लिख देता हूँ हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब आड़ी लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन लेटी हुई लाइन बिल्कुल सही, और वर्टिकल लाइन का मतलब होता है खड़ी लाइन, स्टैंडिंग लाइन, ये है वर्टिकल लाइन।
standing line
ओके, तो बच्चों याद रखो कि इसके बीच का जो एंगल होता है ना, इसको हम ऐसे बनाते हैं। नॉर्मली एंगल हम ऐसे बनाते हैं गोल घुमा करके, बट इस एंगल की पहचान इसको हम इस तरीके से बनाते हैं और यहाँ लिखते हैं 90 डिग्री। ओके, तो ये देखिए ये आपके पास में 90 डिग्री बन रहा है और अब ये साइड को मिला देंगे तो एक ट्रायंगल ऐसा बन जाएगा जिसमें एक 90 डिग्री हो। तो 90 डिग्री वाले ट्रायंगल को क्या बोलते हैं?
right angle
राइट एंगल्ड ट्रायंगल। ऐसा ट्रायंगल क्या कहलाता है?
right angle
राइट एंगल्ड ट्रायंगल। हिंदी में इसे समकोण त्रिभुज बोलते हैं, राइट एंगल्ड ट्रायंगल। अब देखिए एक विशेष बात मैं आपको बताऊं, इस ट्रायंगल में एक गजब की थ्योरम लगा करती जो आपके बहुत काम की होती है। ओके, जो एक थ्योरम लगती है एक बहुत काम की होती है। ये राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका नाम है ए, इसका नाम ले लीजिए बी और इसका नाम ले लीजिए सी। तो बोलेंगे आप कि आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल, शॉर्ट में कैसे लिखेंगे कि मेरे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है A B C, A B C, और बी पर क्या बन रहा है 90 डिग्री, बी पर क्या बन रहा है 90 डिग्री। तो एंगल जो बी है आपका वो कितनी डिग्री है? 90 डिग्री। ये जो बी वाला एंगल है वो 90 डिग्री है। 90 डिग्री मतलब राइट एंगल, 90 डिग्री मतलब Right angle.
Right.
तो मैं आपको एक बहुत ही गजब थ्योरम की बात बता रहा था। उस थ्योरम को बोलते हैं बच्चों पाइथागोरस थ्योरम, स्मार्ट में पीजीटी क्या बोलते हैं?
P G
PGT, Pythagoras theorem. तो ये थ्योरम क्या कहती है, देखो समझो भाई इस थ्योरम को। इस थ्योरम की मदद से आप ये जानो कि ये थ्योरम कहती है कि सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर। अब इस ट्रायंगल में बोलो सबसे बड़ी साइड कौन सी है, ए बी है कि बी सी है कि ए सी है?
A C
ए सी है। तो ए सी का स्क्वायर जो होगा बाकी की दो साइड के स्क्वायर के जोड़ के बराबर होगा, सम के बराबर। तो बाकी की दो साइड कौन है? ए बी। तो ए बी का स्क्वायर और प्लस कौन बन गया? बी सी का स्क्वायर। तो मेरी मानिए ये थ्योरम आप याद कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और उस पर तो मतलब इतने क्वेश्चन बनेंगे, इतने क्वेश्चन बनेंगे और लाइफ में आप इस थ्योरम के अलावा कुछ नहीं कर सकते। अगर आपको ये थ्योरम नहीं बनती है तो आप ये मान लीजिए कि मैथ्स बेकार है आपका पढ़ना। ओके, तो ये थ्योरम आप सीख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम। क्या कहती है? सबसे बड़ी साइड का square equal to remaining two side का स्क्वायर का सम। ओके, बाकी रिमेनिंग मतलब बाकी, रिमेनिंग मतलब बाकी बची हुई, ये क्या लगा बीच में? प्लस लगा है ना, प्लस का मतलब क्या होता है? सम। क्या होता है प्लस का मतलब? सम। यस, तो इससे आप कोई भी साइड निकाल सकते हो, या तो आप ये निकाल सकते हो, या तो आप ये निकाल सकते हो, या तो आप ये निकाल सकते हो। आपको कोई दो दी गई होंगी, आप तीसरी निकाल लोगे। क्लियर है? आप दो दी गई होंगी, आपको तीसरी निकालना आ जाएगा। चलिए निकाल करके बता देता हूं मैं, तब आपको थोड़ा सा कंफर्म हो जाएगा। मान लीजिए ये आपके पास में राइट एंगल ट्रायंगल है और आपको कोई भी दो साइड दी है। मान लो मैं आपको एक साइड दे देता हूँ थ्री और ये साइड दे देता हूँ कितना, फोर। ओके, आपको ये साइड निकालनी है, ये साइड आपको निकालनी है। कौन सा ट्रायंगल है? राइट एंगल ट्रायंगल। इसका कुछ नाम दे दो, आपको देना हो ए बी सी नाम दे दिया। अब क्या लगाएंगे आप यहाँ पे? पाइथागोरस थ्योरम। क्या लगाएंगे? पाइथागोरस थ्योरम। क्या कहती है ये थ्योरम? ये थ्योरम कहती है सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर है। सबसे बड़ी साइड कौन सी है? ए सी। तो ए सी का स्क्वायर इक्वल टू बाकी की स्क्वायर का सम। तो बाकी की कौन बच गई? ए बी। ए बी का स्क्वायर प्लस क्या? बी सी का स्क्वायर। बोलो भाई हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
हाँ ठीक है। अब देखिए ए सी की आपको वैल्यू निकालनी है, वो पता नहीं तो उसको छोड़ दो, ए सी का स्क्वायर रख दो। ए बी आपको पता है ना, ए बी कितनी है बोलो? थ्री। कितने सेंटीमीटर है? थ्री सेंटीमीटर। तो यहाँ पे थ्री रख दो, है ना, थ्री का स्क्वायर रख दो क्योंकि क्या लगा हुआ है? Square. Okay, A B B C कितनी दी गई है बोलिए?
Four.
Four. तो यहाँ पे मैंने फोर का क्या रख दिया? स्क्वायर, क्योंकि बी सी का स्क्वायर है। चलिए थ्री का स्क्वायर याद है आपको कितना होता है? नाइन।
Nine.
Four का स्क्वायर कितना होता है? सिक्सटीन। सो ये कितना हो गया आपके पास में? ए सी का जो स्क्वायर बन गया आपके पास में कितना हो गया? Twenty five.
Twenty
So A C equals to हो गया under root of twenty five, जो कि ट्वेंटी फाइव का रूट क्या होता है? फाइव। तो करेक्ट आंसर ये कितने सेंटीमीटर आ गई? फाइव सेंटीमीटर। कितने सेंटीमीटर आ गई?
five
five centimetre. याद रखिएगा ये थ्री भी सेंटीमीटर में गिवन होगा, ये फोर भी किसमें गिवन होगा? सेंटीमीटर में। तो आंसर कितना आ गया? फाइव सेंटीमीटर। और अगर ये मीटर में है, ये भी मीटर में है, ये भी मीटर में है, तो सबकी सब किसमें होंगी? मीटर में। क्लियर है ना? चलिए आइए अब इसका क्वेश्चन देखते हैं, कैसा क्वेश्चन आपके स्कूल में एग्जाम में आया हुआ है। ओके, नवोदय विद्यालय में देखिए, नवोदय विद्यालय संगठन का ये पेपर आपके एग्जाम में कैसा आया हुआ है।
एंट्रेंस के लिए देखिए क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 42 दिया गया क्वेश्चन पेपर में। क्वेश्चन कह रहा है if the two perpendicular sides of a right triangle are 5 centimetre and 12 centimetre. कह रहा है कि दो परपेंडिकुलर साइड्स, परपेंडिकुलर मतलब जो एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, एक दी गई है कितने सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, कितने सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, और एक दी गई है कितने centimetre, 12 centimetre.
फाइव से twelve
Then the perimeter of the triangle, तो आपको इस ट्रायंगल की पेरीमीटर फाइंड करनी है। पेरीमीटर मतलब टोटल ट्रायंगल की बाउंड्री, टोटल ट्रायंगल की बाउंड्री।
बाउंड
इसका नाम ए ले लो, इसका नाम बी ले लो, इसका नाम सी ले लो। ओके, देखिए आपको क्या कह रहा था कि the two perpendicular sides, आपको ये साइड और ये साइड आपको दी गई है और आपको निकालना है कि इसकी, इसकी जो है पेरीमीटर क्या होगी। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, देखिए आपको तीसरी वाली साइड का पता है कि नहीं पता, नहीं पता।
नहीं पता।
बट एक चीज आपको मजे की बात है, ये कौन सा ट्रायंगल है, राइट ट्रायंगल। कौन सा ट्रायंगल है, राइट triangle.
Right angle
क्योंकि क्वेश्चन ने कह दिया था कि दो परपेंडिकुलर साइड्स है, परपेंडिकुलर साइड्स मतलब एल शेप की साइड्स। कौन सी sides, L shape की जो 90 डिग्री बना रही हैं।
L shape
तो ये आपके पास एल शेप की साइड्स दी गई हैं, आपको सबसे पहले ये पता लगाना है। तो अगर आपको जल्दीबाजी है तो इसका नाम एक्स मान सकते हो। क्या मान सकते हो, एक्स। आपको यदि नहीं लिखना है तो जल्दीबाजी में आप एक्स लिख सकते हो। अब आपको पता है कि पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, सबसे बड़ी साइड का स्क्वायर। तो सबसे बड़ी साइड यहाँ पे कौन है, कौन है भाई, x है या एसी है।
X X
एसी लेना चाहे तो एसी लिख दो, बट एसी का मैंने छोटा सा नाम क्या ले लिया है, एक्स। तो एक्स का स्क्वायर इधर क्या आता है, इक्वल टू बाकी की दो साइड्स का स्क्वायर। तो बाकी की दो साइड कौन कौन सी हैं, हाँ तो फाइव लिखेंगे कि फाइव का स्क्वायर लिखेंगे, five का स्क्वायर प्लस बाकी की साइड कौन सी है, ट्वेल्व का square.
five five का square twelve
चलिए तो एक्स का स्क्वायर इक्वल टू फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है, वन फोर्टी फोर। चलो भाई ऐड कर दो तब आ जाएगा। तो वन फोर्टी फोर में ट्वेंटी फाइव को ऐड कीजिए, देखिए कितना आ गया, फाइव प्लस फोर नाइन हो गया, four plus two six हो गया, वन सिक्सटी नाइन।
one sixty
ओके, एक्स का स्क्वायर इक्वल टू one sixty nine. भाई वन सिक्सटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, थर्टीन का।
thirteen का
स्क्वायर से स्क्वायर क्या हो गए, कैंसिल।
कैंसिल
एक और तरीका था, आप यहाँ पर एक्स लिखते तो 169 के ऊपर क्या लग जाता, रूट लग जाता। तो एक तरीका ये भी था, आपको अच्छा लगे तो ठीक है, नहीं तो स्क्वायर स्क्वायर दोनों को बना लीजिए, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल कर लीजिए, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 13।
थर्टीन थर्टी
कितनी आ गई, 13। तो चलो भाई ये भी वैल्यू हमारे पास आ चुकी है 13। अब हमको निकालना है पेरीमीटर। क्या निकालना है, पेरीमीटर। क्या निकालना है बच्चों, पेरीमीटर।
पेरीमीटर
पेरीमीटर का मतलब होता है टोटल बाउंड्री। तो आइए देखते हैं पेरीमीटर कैसे निकलेगी। तो पेरीमीटर इक्वल टू तीन साइड्स हैं, एक है ए बी और एक है बी सी और एक है क्या, ए सी। तो तीनों को ऐड करेंगे, A B plus B C और प्लस क्या, ए सी। तो बताइए क्या ए बी आपको पता है कि नहीं पता, ए बी कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है ना, फाइव सेंटीमीटर।
ए बी हाँ पता
बी सी कितनी है, देखिए बी सी कितनी है बोलिए, 12 सेंटीमीटर। और एसी अभी अपन ने निकाल ली है, एसी कितने सेंटीमीटर निकाली अपन ने? 13 सेंटीमीटर। यस और नो? तो ये सारी की सारी आ चुकी है। अब हमको आंसर निकालना है, तो 5 plus twelve seventeen and seventeen plus thirteen equal to कितने सेंटीमीटर?
Thirty centimetre.
30 centimetre. तो जो इसका आंसर आएगा, करेक्ट आंसर कितना होगा?
Thirty.
30 centimetre. तो इस तरीके से आप जो है बहुत सारे क्वेश्चन आपको पाइथागोरस थ्योरम के बना सकते हो। आप दो साइड आप अपने मन से ले लो और उसका आप मतलब कि जैसे आप ऐसे समझो, मैं आपको दे रहा हूँ होमवर्क, आप ऐसे पाँच पाँच क्वेश्चन करके बनाओ। जैसे ये दो ट्रायंगल बना लो, अब इस ट्रायंगल की दो साइड ले लो आप, जैसे ये फोर ले लो और ये फाइव ले लो। ओके, आप पता करो कि ये वाली साइड क्या है, इसको एक्स ले लो, पता करो, है ना। फिर ट्रायंगल ले लो आप यहाँ पे, यहाँ पे आप थ्री ले लो और यहाँ पे आप ले लो क्या सिक्स ले लो और आप पता करो कि ये साइड कौन सी है। तो क्या लगाना हर बार आपको पाइथागोरस थ्योरम, है ना।
Pythagoras theorem.
कोई भी आप अपने मन से दो साइड ले लो, ट्रायंगल बना लो, ये फोर ले लो, ये सिक्स ले लो और आप पता करते जाइए, तो इससे आपकी बहुत सारी प्रैक्टिस हो जाएगी। बोलिए क्लियर है ना? तो पाइथागोरस थ्योरम से आप जो है एक साइड का पता लगा सकते हो, है ना, मजे की बात। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है हम कराते हैं आपको बोडमास रूल का क्वेश्चन, ठीक है ना। बोडमास रूल का क्वेश्चन आपको कराएँगे। देखिए बोडमास रूल पर कैसे क्वेश्चन होगा। चलिए देखिए क्या क्वेश्चन आया आपके एग्जाम पे बोडमास रूल का। मैं क्वेश्चन लिखता हूं आपके लिए। क्वेश्चन है कि आपको वैल्यू फाइंड करनी है। क्वेश्चन में कहा गया है कि आपको वैल्यू फाइंड करनी है। मैं आपके सामने एक एक्सप्रेशन लिख रहा हूँ, एक आपके सामने मैं एक्सप्रेशन लिख रहा हूँ और आपको वैल्यू फाइंड करनी है। Find the value, okay, find the value. तो वे बोडमास रूल I think आप लोग जानते होंगे। चलिए नहीं जानते हो तो एक बार फिर मैं रिकॉल कर देता हूँ कि बोडमास रूल क्या होता है। देखिए बी ओ डी है एम ए एस, ये देखिए इसका नाम मैंने लिख दिया है B O D M A S. ये रूल बताता है कि आपको कैसे चलना है। अगर बड़ा सा आपको कोई एक्सप्रेशन आ जाएगा तो उसको सॉल्व करने के लिए आप कैसे करेंगे। B for bracket, B for bracket मतलब सबसे पहले आप ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। ब्रैकेट मतलब ऐसे कोष्टक हिंदी में बोलते हैं। तो सबसे पहले आप किनको सॉल्व करेंगे, कोष्टक को। Okay, D, D for division, D for division, division यानी फिर भाग को आपको सॉल्व करना है। Bracket of division, bracket of division.
Division.
तो खैर ओ से मतलब नहीं आपको, सबसे पहले ब्रैकेट है, फिर डिवीजन है, फिर एम का मतलब क्या है, मल्टीप्लिकेशन, एम का मतलब क्या है, मल्टीप्लिकेशन, और फिर ए का मतलब है एडिशन सॉल्व करना आपको, ए का मतलब आपको एडिशन सॉल्व करना है, और एस का मतलब क्या है, सब्ट्रैक्शन।
Multiply.
क्या सॉल्व करना है, सब्ट्रैक्शन। तो जो याद कर लीजिए, सबसे पहले आप क्या सॉल्व करेंगे, कोष्टक यानी कि ब्रैकेट, फिर इसके बाद में डिवीजन, डिवीजन के बाद में मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन के बाद में एडिशन, और एडिशन के बाद में सब्ट्रैक्शन। तो ये रूल लगेगा आपको सॉल्व करने का, ठीक है ना। और इस रूल से आप ढेरों क्वेश्चन बनाइए, अपने बुक में, अपनी कॉपी में बहुत सारे क्वेश्चन बनाते जाओ, 50-50 क्वेश्चन बनाओ और इसको बस आपको सॉल्व करना है। आदत डाल लो तो आपकी मैथ्स बहुत शानदार हो जाएगी। आइए देखिए क्वेश्चन करते हैं, कैसे करेंगे क्वेश्चन।
देखिए, एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आया है, पहले मैं आपको वो सॉल्व कराता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है three multiply by thirteen plus six into seven, okay, three multiply by thirteen plus six into seven divided by, divided by eleven into three, eleven into three और minus twelve minus four into two. अरे भाई बहुत ही काम का क्वेश्चन है, देखो इसमें काफ़ी सारे स्टेप हैं, बहुत मजा आने वाला है इस क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पे कितने ब्रैकेट हैं, एक ब्रैकेट, दो ब्रैकेट, तीन ब्रैकेट। आपको पहले ब्रैकेट सॉल्व करने हैं और ब्रैकेट के अंदर भी बोर्ड मास लग रहा है। तो चलिए पहले थ्री को हाथ मत लगाओ, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करो। देखो बोर्ड मास में मैंने क्या बताया था, सबसे पहले B O D M A S, तो यहाँ पे एडिशन और मल्टीप्लिकेशन है। बोलो पहले क्या होगा, एडिशन, पहले मल्टीप्लिकेशन होगा, तो थर्टीन को छोड़ दो, सेवन सिक्स जा forty two, okay, seven six जा फोर्टी टू।
Multiplication.
चलो भाई आगे लगा दो डिवीजन, ये हो गया डिवीजन। इलेवन का थ्री से मल्टीप्लाई, एक ही टर्म में मजे करो भाई, कितना हो गया थर्टी Three, और माइनस में देखो भाई ट्वेल्व है, माइनस है फोर इंटू टू, तो क्या होगा पहले मल्टीप्लिकेशन, क्या होगा पहले मल्टीप्लिकेशन, तो फोर टू जा कितना हो जाएगा एट।
Thirty three.
ऐसे मत कर देना कि बारह में से चार माइनस कर दो, जीरो मिल जाएँगे, है ना। पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, क्योंकि रूल में पहले कौन होता है मल्टीप्लिकेशन, तो ट्वेल्व माइनस का कितना हो गया एट। चलो अभी और ब्रैकेट सॉल्व करना है, जल्दबाजी मत करो, ब्रैकेट सॉल्व करो। तो three thirteen plus forty two कितना होता भाई फिफ्टी फाइव, अभी ब्रैकेट सॉल्व नहीं हुआ है पूरे, डिवाइडेड बाई कितना थर्टी Three और माइनस ट्वेल्व में से एट गया, बोलो कितना बचा फोर।
Thirty three.
चलो अब ब्रैकेट खोलो, अब क्योंकि ये अभी पहले ब्रैकेट खोलना पड़ेगा, क्योंकि अभी बोर्ड मास में सबसे आगे बी आएगा, क्या आएगा बी, तो पहले बोर्ड मास का ब्रैकेट अप्लाई करो।
B.
थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, कैरी कितनी आ गई वन, और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन प्लस वन कितना हो गया सिक्सटीन, तो कितना आ गया वन सिक्सटी फाइव, कितना आ गया वन सिक्सटी फाइव। नहीं बना क्या? चलिए फिर से देख लेते हैं। फिफ्टी फाइव मल्टीप्लाई बाई थ्री करता हूं मैं, थ्री का भाई यहाँ पर कोई साइन नहीं है, कोई साइन नहीं है मतलब मल्टीप्लाई होता है, कोई साइन नहीं है मतलब मल्टीप्लाई। अगर मान लो कहीं पर ब्रैकेट लगा है, जैसे ये टू लिखा है और ब्रैकेट के अंदर थ्री लिखा है, इसका मतलब ऑटोमेटिकली जब समझ लेना ये मल्टीप्लाई है। तो टू थ्री जा कितना हो गया सिक्स। हाँ तो चलिए मल्टीप्लाई करता हूँ, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, कैरी कितनी आ गई वन आ गई, आ गई ना, और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और वन कैरी थी कितना जुड़ गया सिक्सटीन हो गया, तो इसलिए वन सिक्सटी Five.
Five.
चलिए डिवाइडेड बाई कितना है थर्टी थ्री, कितना है डिवाइड बाई थर्टी Three और माइनस का कितना है फोर, यस और नो, माइनस का फोर।
Thirty three. हाँ।
चलिए ब्रैकेट का कोई यूज ही नहीं तो मैंने ब्रैकेट हटा दिया, क्योंकि अंदर का सारा मसाला तो सॉल्व कर लिया ना, अब अकेले के लिए भला क्या ब्रैकेट लगाना। चलो अब फिर से आ जाओ बोर्ड मास रूल में, B O D M A S, bracket बचा नहीं, ऑफ खत्म हो गया, क्या है डिवीजन, क्या है, तो सबसे पहले आपको 165 में 33 को डिवाइड करो, क्या करो 165 में 33 को डिवाइड करो।
डिवीजन।
इतने से पार्ट को आप सॉल्व कर लो तो आ जाओ मैं सॉल्व कर देता हूँ। 165 डिवाइड बाई 33 ये देखिए 165 है और डिवाइड बाई कितना? 33 तो देखो भाई ये तो पहले नंबर में ही बाहर बड़ा हो गया तो वन बार जाएगा नहीं, टू बार जाएगा नहीं, थ्री बार नहीं जाएगा। मैं फाइव टाइम मल्टीप्लाई करके देखता हूँ। थर्टी थ्री इंटू फाइव चलिए फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, कैरी आ गई कितनी? वन, है ना, वन आ गई ना कैरी, और फाइव थ्री ज़ा कितना? फिफ्टीन, और फिफ्टीन प्लस वन कितना? सिक्सटीन। अरे वाह मजे आ गए भाई। तो वन सिक्सटी फाइव कितने बार में मिल रहा हमें? फाइव टाइम्स में। तो 165 ही बन गया, माइनस कर दिया, आंसर कितना आ गया? जीरो। मतलब डिवाइड करने पर मैंने जो डिवाइड किया है किसको? 165 को 35 से डिवाइड किया है। बोलो कितने बार आया आंसर? फाइव टाइम्स। चलिए तो बैक चलते हैं और यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं। तो इन दोनों की जगह 165 माइनस थर्टी थ्री कितना आ गया? फाइव। और फाइव में से मुझे क्या माइनस करना है? फोर। तो आंसर कितना आएगा बोलिए? वन। ये देखिए आंसर वन बिल्कुल चमक रहा है आपकी बुक में। सो करेक्ट आंसर कितना है इसका? वन। है ना मज़ेदार? चलिए देखिए दोस्तों, आप जानते हैं कि किसी तरीके से सिंपल फ्रैक्शन को किसमें बदला जाता है? सिंपल फ्रैक्शन को मिक्स में बदला जाता है। जैसे ये लिखा आपके पास फाइव बाई टू, तो मैंने आपको बता दिया कि फाइव बाई टू को मिक्स फ्रैक्शन में कैसे बदलोगे, two raise to one by two कैसे आता है। देखो फाइव में आपने किसका डिवाइड कर दिया? टू का, तो यहाँ पे टू आ गया, टू टू ज़ा फोर और यहाँ बचा वन, तो आपने भी लिख दिया two raise to one by two, two S to one by two. अब देखिए आपको मैं सिखाता हूँ ये क्या था, ये सिंपल था, सिंपल फ्रैक्शन को आपने किसमें लिख दिया? मिक्स्ड में। अब मैं आपको बता रहा हूँ मिक्स्ड को सिंपल में कैसे लिखते हैं। देखिए मिक्स्ड आपके पास में है और मिक्स्ड को किसमें बदलना है आपको? सिंपल में, ठीक है ना। मिक्स को आपको सिंपल बदलना है। तो मिक्स्ड आपके पास में कितना? One S to one by two है। देखिए तो सबसे पहले क्या करेंगे, वन का टू से मल्टीप्लाई करेंगे और जो आएगा उसमें वन ऐड कर देंगे। तो वन टू जा टू और टू प्लस वन कितना हो गया? अच्छा मैंने क्वेश्चन ही गलत लिख दिया भाई, two S to one by two करो ना, क्वेश्चन देखो ना मैंने ये था क्वेश्चन, तभी तो थ्री हो गया। चलिए two S to one by two, तो क्या करते हैं नीचे वाले से मल्टीप्लाई, टू टू सा कितना फोर और फोर प्लस वन कितना हो गया फाइव बाई टू, कितना हो गया फाइव बाई टू। तो ये था मिक्स को सिंपल में बदलने का तरीका। Two S to one by two को आपने फाइव बाई टू पहले नीचे वाले से मल्टीप्लाई और ऊपर वाले को ऐड कर दो, अपॉन में जो डिनोमिनेटर वही लिख दो, इसको बोलते हैं मिक्स को सिंपल में बदलना, ठीक है ना। अब देखिए आप चाहो तो इसका डेसिमल भी निकाल सकते हो। तो जो आपको अगला जो क्वेश्चन आया आपके एग्जाम में वो कुछ इसी तरीके का आया, आपको डेसिमल निकालने को बोला गया है कि डेसिमल एक्सप्रेशन क्या होगा। आइए सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्वेश्चन कह रहा है कि find the decimal expression, question लिख लीजिए, क्वेश्चन लिख रहा है find the decimal expression equivalent to twelve raise to one by sixteen. ये लो भाई साहब बड़ा ही गजब क्वेश्चन है, twelve raise to one by sixteen. इसका आपको क्या लिखना है, डेसिमल लिखना है।
ओके, सिंपल फ्रैक्शन भी नहीं लिखना है, डेसिमल मतलब सिंपल फ्रैक्शन के भी आगे, सिंपल फ्रैक्शन के भी आगे, मतलब इसको डिवाइड, जैसे यहाँ पे डेसिमल लिखना होता तो क्या करते, पाँच को दो से डिवाइड करते, फिर कितना आता टू टू ज़ा फोर, यहाँ पे आता वन तो डेसिमल लगाते, जीरो बढ़ाते, और टू फाइव ज़ा कितना टेन, तो आंसर इसका कितना आता टू पॉइंट five, है ना।
Two point five.
तो ऐसे ही अब इसको हमको डेसिमल में लिखना है, तो आओ एक एक करके लिखते हैं। तो डेसिमल में बदलने के लिए सबसे पहले क्या बदलना पड़ेगा, सिंपल फ्रैक्शन। क्या बदलना पड़ेगा, सिंपल। तो 12 का 16 से मल्टीप्लाई, तो भाई थोड़ी जगह बना के यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लो। तो 12 का 16 से टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, कैरी आई वन, टू वन जा टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, क्रॉस करो यहाँ पे वन सिक्स ज़ा सिक्स और वन वन जा वन, टू नाइन वन, तो यहाँ पे कितना आ गया 192 आया है, बट एक जोड़ना मत भूलना, तो 192 प्लस वन करो कितना आ गया 193 अपॉन में कितना 16, तो आंसर आ गया 193 अपॉन में कितना 16। बट क्वेश्चन में आपसे डेसिमल बोला है, ये तो क्या आ गया, ये आपका आ गया फ्रैक्शन, क्या आ गया है फ्रैक्शन, है ना। अब आपको डेसिमल बोला है तो आइए डेसिमल में सॉल्व करना है, मतलब हमको 193 को 16 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये मैंने लिखा भाई साहब 193 और यहाँ पे मैंने क्या लिखा 16। चलिए 16 वन जा कितना होता है 16 हो गया, ये गया 19 में से 6 गया कितना गया 3 बचे, ये क्रॉस कर दो, ओके ऑटोमेटिकली क्या उतरेगा 3 उतरेगा, है ना। चलिए 16 टू जा कितना हो गया 32, ओके ये क्रॉस हो गया, 3 में से 2 गए 1, खेल खत्म हो गया, खेल खत्म हो गया। अब देखिए डेसिमल लगाइए, डेसिमल लगाने के बाद आपको जीरो रखने की पावर मिलती है, बोलिए यस और नो। बट एक बार में कितने जीरो रख सकते हैं, एक जीरो। कितने जीरो रख सकते हैं, एक जीरो। दो जीरो आप नहीं उतार सकते हैं, दो जीरो आप नहीं उतार सकते हैं। आपके पास डेसिमल लग गया है, डेसिमल के बाद आप एक जीरो रख सकते हैं, दो जीरो आप नहीं उतार सकते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जीरो टाइम्स पढ़ना, हाँ बिल्कुल सही। तो सिक्सटीन जीरो ज़ा कितना हो गया, डबल जीरो हो गया। ओके देखिए यहाँ पे कितना आएगा, वन आएगा, जीरो आएगा। आपने जीरो टाइम फिर से डिवाइड कर दिया था इसको, है ना। तो देखिए अब आपको देखो एक जीरो रख दिया था, अब आपको जीरो रखने की पावर मिल जाएगी। अब एक जीरो और रखिए, क्योंकि डेसिमल के बाद जीरो अनलिमिटेड होते हैं, आप चाहो तो जितने भी जीरो लगा सकते हो, ठीक है ना जी, यस।
बस एक बार
तो देखिए यहाँ पे जीरो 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 आ चुके हैं, ठीक है ना, दो जीरो आ चुके हैं, एक बार में एक ही जीरो उतरेगा, बस याद रखना, एक बार में दो जीरोज नहीं उतरेंगे, है ना। चलिए अब आगे पढ़ते हैं। देखिए सिक्सटीन की कितने बार, सिक्स बार, कितने बार, सिक्स बार, तो सिक्सटीन सिक्स कितना होता है नाइन्टी सिक्स, यहाँ पे कितना बच गया फोर, कितना बच गया फोर बच गया, और डेसिमल लगा ही हुआ तो जीरो लगाने की पावर तो है ही है हमारे पास, बोलिए यस और नो, जीरो लगाने की पावर है हमारे पास, ठीक है ना। अच्छा आप चाहो तो अपने मन के लिए यहाँ डेसिमल लगा के जीरो जीरो लगा सकते हो, बट काय को टेंशन लेना, मैंने जो मेथड आपको सिखा रखा उसी पे आप स्टिक रहिए। देखिए चालीस हो चुका है, अब कितने बार टेबल पढ़ेंगे, दो बार, कितने बार पढ़ेंगे, दो बार। तो अब यहाँ पे दो बार पढ़ेंगे तो 40 डिवाइड बाई सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, कितना आया भाई साहब? एट। अभी डेसिमल लगा हुआ है मतलब ज़ीरो रखने की पावर है, बट कितने ज़ीरो? एक ज़ीरो। ओके, अब देखिए 18 आ चुका है, टू तो आपने लिख दिया ना दो बार। अब चलिए 16 अभी भी पढ़ेंगे, कितने बार जाएगा? फाइव टाइम्स। कितने बार जाएगा? फाइव टाइम। और सिक्सटीन फाइव जा कितना होता है? 80। तो अब क्रॉस हो गया तो आंसर कितना आ गया? 193 बाई सिक्सटीन आपने डेसिमल में लिखा है तो कितना आया है? Twelve point zero six two five, twelve point zero six two five. ये देखिए ऑप्शन में आंसर है twelve point zero six two five, correct answer है सी, इसका ऑप्शन जो आपको बुक में मिले, मिला है। तो इस तरीके से जो है आप बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये था डेसिमल डिवीजन का एक बढ़िया सा क्वेश्चन, और आपको मैंने डेसिमल डिवीजन तो सिखा ही रखा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन सिंपल डेसिमल एडिशन से आया है। हाँ, डेसिमल एडिशन से अगला क्वेश्चन आया है। ओके, अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है। कहा गया द सम, सम मतलब जोड़ो, किसको किसको? एक नंबर दिया है 7.7, एक नंबर दिया है 7.07, एक नंबर दिया है 7.007 और एक नंबर दिया है 77.0077। तो ऐसे नंबर को मैंने बताया था जिसमें सबसे ज़्यादा डेसिमल हो उसको सबसे पहले लिख लो। तो सबसे पहले लिखिए 77.0077। अब आपको मैच कराना है, डेसिमल के नीचे डेसिमल, डेसिमल के नीचे डेसिमल। तो देखिए ये डेसिमल है तो यहाँ पे आएगा पॉइंट जीरो जीरो सेवन और यहाँ पे कौन बैठेगा? सेवन बैठ जाएगा। डेसिमल के नीचे डेसिमल आ गया ना।
बाकी सब
चलिए अगला देखिए 7.07, तो यहाँ है सेवन और ये है पॉइंट जीरो सेवन। चलिए यहाँ पे 7.7, तो यहाँ पे 7.7। चलिए अब देखिए डेसिमल के बाद जीरो लगाने से कोई दिक्कत नहीं होती है, कोई भी कोई दिक्कत नहीं होती है। तो आप यहाँ डेसिमल के बाद दो जीरो लगा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको डर लग रही है मुझे दिख नहीं रहा है तो आप यहाँ पे दो जीरो लगा दो, तीन जीरो लगा दो, यहाँ पे कितने जीरो लगा दो? चार जीरो। तो डेसिमल के अंत में जो नंबर होते हैं, बीच में नहीं अंत में, जैसे ये 0.15 लिखा है, आप इसके अंत में कितने भी जीरो लगा दो ये यूजलेस होते हैं, कोई इनकी मीनिंग नहीं होती है। समझ गए ना। जैसे आप मार्केट में पचास रुपए की कोई चीज़ खरीद के लेके आते हो तो लिखा है फिफ्टी पॉइंट जीरो जीरो रुपीज़, इसका कोई मतलब होता है क्या? कोई नहीं, क्योंकि मेन आपका रुपीज़ क्या डेसिमल के पहले है। ओके, डेसिमल के इस तरफ है, डेसिमल के बाद में जो जीरोज आते हैं वो उनको गिना नहीं जाता, काउंट नहीं किया जाता, वो फालतू होते हैं, है ना। चलिए अब देखिए क्या करेंगे, ऐड करते जाओ। Seven plus zero plus zero कितना आ गया भाई? सेवन आ गया। यहाँ पे देखिए क्या है, ये सेवन है, इसके नीचे कौन है? जीरो जीरो, एक मिनट कुछ गलती हो रही क्या? Zero zero seven zero zero, बिल्कुल नहीं हो रही, ठीक है एकदम।
Zero zero seven zero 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 seven seven and double zero seven double zero. हाँ यहाँ थोड़ा मैंने ऐसा लिखा है कि थोड़ा सा मिस्टेक हो रही है, इसको मैं फिर से लिख देता हूँ। देखो seven decimal zero zero seven, ठीक है ना, मैंने इसको इस तरफ लिख दिया था, थोड़ा दिख नहीं रहा था। चलो अब बिल्कुल सही मैच हो रहा है। देखो सेवन सेवन कितना हो गया, फोर्टीन, फोर्टीन की कैरी आई कितनी बेटा, वन, कितनी आई, वन।
One
अब देखो जीरो प्लस सेवन सेवन हो गया, seven plus zero seven seven, अभी भी सेवन और सेवन प्लस वन कितना हो गया, एट, कितना हो गया, eight.
eight हाँ।
क्लियर है कि नहीं क्लियर है? हाँ। अब आगे देखिए एट हो गया, खत्म हो गई कैरी, चलो हटा दो। अब देखो zero plus zero plus zero plus seven, बोलो कितना हो गया, सेवन। अब डेसिमल लगाए तो यहाँ पे क्या लगा दो, डेसिमल। अब चलो seven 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 seven, better table पढ़ दो, सेवन की चार बार सेवन, फोर जा twenty eight, twenty eight का एट उतार दो और बच गई कैरी, कैरी कितनी टू, तो टू प्लस सेवन कितना नाइन, तो आंसर होगा ninety eight point,
Twenty eight twenty eight point seven eight four
हाँ ninety eight point seven eight four seven. तो इसका करेक्ट आंसर आप देख लीजिए ninety eight point seven eight four seven का इसका आंसर आ रहा है आपका बी ऑप्शन। ओके, सो ये भी हो गया, मजे की बात है, बहुत बढ़िया चीज़ आपको देखने को मिल गई यहाँ पे। चलिए आखिरी क्वेश्चन उठाएँगे आज की क्लास का, आखिरी क्वेश्चन है एलसीएम। एलसीएम मतलब least common multiple, least common multiple. Okay, LCM निकालना मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अच्छा, एलसीएम का मतलब क्या होता है? एलसीएम का मतलब होता है ऐसा नंबर जो सभी की टेबल में हो। जैसे मैं बोलूंगा टू और थ्री का एलसीएम निकालो, टू और थ्री का क्या निकालो, एलसीएम निकालो, टू और थ्री का एलसीएम निकालो।
L C
तो देखो टू और थ्री का एलसीएम के लिए मतलब टू और थ्री की टेबल में आने वाला सबसे छोटा नंबर, सबसे छोटा नंबर, लीस्ट मतलब छोटे से छोटा, कॉमन मतलब जो दोनों में हो तीनों में हो, और मल्टीपल मतलब गुणा करने पर। तो चलिए टू की टेबल लिखता हूँ, टू वन जा टू है ना, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, है ना, इस तरीके से चलती रहेगी टू की टेबल। अब देखिए थ्री की टेबल में थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन।
nine
तो देखिए दोनों के टेबल में आने वाला सबसे छोटा एलिमेंट कौन है जो कॉमन है, सिक्स है।
six
तो इसको बोलते हैं लीस्ट कॉमन मल्टीपल यानी कि एलसीएम। क्या बोलते हैं इसको, एलसीएम।
L C
अब देखिए ऐसे तो आप निकालते रहेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा कि कौन सा है, है ना। हो सकता है कि कोई बहुत देर में आ जाए, हो सकता है कोई बहुत पहले आ जाए। जैसे ये तो एकदम पहले आ गया, आ गया ना कि नहीं आया, ये बहुत पहले आ गया।
हाँ हाँ
अब जैसे मान लो मैंने पूछ लेता कि टू का और, मैंने आपसे पूछ लिया कि टू का और फिफ्टीन का कॉमन मल्टीपल बताओ, टू का और फिफ्टीन का कॉमन मल्टीपल बताओ, तो देखो बहुत दिक्कत होती। टू से आप चले जाते टेन तक, कहाँ तक चले जाते, टेन तक, आपको कोई कॉमन मल्टीपल नहीं मिलता।
टेन
लास्ट में आपको मिलता टू से फिफ्टीन या टू फिफ्टीन या थर्टी, और फिफ्टीन टू जा कितना, थर्टी।
थर्टी
तो देखो ये देखो कॉमन मल्टीपल इसका तो बहुत देर में मिल रहा है, क्योंकि इसकी टेबल में थर्टी पंद्रहवें नंबर पे आ रहा है और इसकी टेबल में थर्टी दूसरे नंबर पे ही आ रहा है, तो कॉमन, कॉमन एलसीएम कितना होगा इसका, थर्टी।
फिफ्टी
कितना होगा, थर्टी। अब मैं आपको एक शॉर्ट मेथड बता रहा हूं जिससे आप फटाफट एलसीएम निकाल लेंगे। देखिए क्या करना आपको, जैसे आपको <clears throat> टू और सिक्स का एलसीएम निकालना है तो टू यहाँ लिखो और सिक्स यहाँ लिखो। अब सबसे छोटे नंबर से डिवाइड करो, किससे जाएगा? टू से।
टू से
तो टू वन जा टू और टू थ्री जा सिक्स। अब देखो वन चला गया ना, वन को हाथ मत लगाओ, अब केवल इसको पकड़ो थ्री को। अब थ्री से डिवाइड करो तो वन तो वन है, वन को छोड़ दो और थ्री वन जा कितना? थ्री। अब जो आया है, ये जो आए हैं, इनको आप मल्टीप्लाई कर दो, वो कहलाएगा एलसीएम। तो एलसीएम इक्वल टू कितना? टू इंटू सिक्स, ठीक है ना? ओह sorry sorry sorry, two into three, तो आंसर कितना आएगा?
two into three
सिक्स आएगा। एक और देखते हैं हम लोग, देखिए अभी मैंने आपको निकलवाया था टू का और फिफ्टीन का, तो टू और फिफ्टीन, यहाँ पे टू लिख दो, यहाँ पे कितना लिख दो? फिफ्टीन लिख दो। तो सबसे पहले टू से भेजिए, तो टू से वन जा टू हो गया, फिफ्टीन को तो टू डिवाइड नहीं करेगा, हाथ लगाना छोड़ दो बिल्कुल। अब थ्री किससे जाएगा? थ्री से जाएगा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यहाँ पे वन ही रहेगा। अब किससे जाएगा?
five से
फाइव से, तो यहाँ पे वन और यहाँ पे वन। सो एलसीएम जो बनेगा बेटा आपका कितना बनेगा?
Thirty
Two into three into five, two three जा सिक्स और सिक्स फाइव जा कितना? थर्टी। तो इसका एलसीएम कितना आ गया? थर्टी। तो इस तरीके से आप एलसीएम निकालिए। ओके, जब तक जा रहा है तब तक आप डिवाइड करते जाइए, वन वन आने तक इंतजार कीजिए और फिर इन सब का मल्टीप्लाई कर दीजिए, इन सब का क्या कर दीजिए? मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही आपका एलसीएम बनेगा जो मल्टीप्लाई आएगा। आइए करते हैं एक एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन, देखिए एग्जाम में क्या क्वेश्चन आया है। हम्म, एग्जाम में क्वेश्चन आया है, which number is the multiple of all three number. Okay, which number is the multiple of all three number, in all three number का मल्टीपल। ओके ओके ओके, थोड़ी सी बात अलग हो गई यहाँ पे, यहाँ पे एलसीएम तो नहीं पूछा गया। चलिए मैं अपने आप से क्वेश्चन बना देता हूँ, क्वेश्चन मैं बना देता हूँ, find LCM of four eight and six, four eight and six. देखिए यहाँ पे नंबर पूछा है बट लीस्ट नंबर नहीं पूछा है, लीस्ट नंबर नहीं पूछा है, मतलब सबसे छोटा नंबर नहीं पूछा है, सबसे छोटा नंबर नहीं पूछा है, है ना। इसलिए एलसीएम इसका आंसर होना कोई जरूरी नहीं है।
नहीं
एलसीएम में सबसे छोटा नंबर आपको मिलता है, कौन सा नंबर मिलता है? सबसे छोटा मिलता है।
सबसे छोटा
समझिए इस बात को। देखिए जैसे मैंने अभी आपसे क्या पूछा था कि टू और थ्री का एलसीएम कितना, आपने कितना निकाला था? सिक्स। अब आप इसको समझिए, टू की टेबल में कौन कौन आता है? टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा कितना? ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन। अब थ्री की टेबल में कौन आता है? देखिए थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड थ्री सिक्स जा एटीन आता है ना।
ट्वेल्व एटीन
ये देखिए, और यहाँ पे टू सेवन जा और टू एट जा सिक्सटीन और टू नाइन जा एटीन। आप देखिए जो टू और थ्री की टेबल में सबसे छोटा नंबर कॉमन है वो क्या है? सिक्स है। बट सबसे छोटे नंबर के बाद और भी नंबर कॉमन है, देखो ट्वेल्व कॉमन है, दिख रहा कि नहीं दिख रहा? देखो एटीन कॉमन है, दिख रहा कि नहीं दिख रहा? सुन रहे हो ना? तो भैया कॉमन तो बहुत सारे हैं, मगर जो सबसे छोटा होता है वही क्या होता है? एलसीएम। क्या होता है वही? एलसीएम। अब इस क्वेश्चन में ये नहीं बोला है जो आपके बुक में दिया गया है, उसमें ध्यान से देखिए उसने ये कहा है कि इनका मल्टीपल, क्या बताना है इनका मतलब दोनों की टेबल में आए, बट उसने ध्यान से देखो लीस्ट नहीं बोला, कहीं पर छोटा नहीं बोला है।
मल्टी
समझ गए ना, कहीं पर छोटा नहीं बोला है। तो ध्यान से देखिए हम क्या क्वेश्चन करने जा रहे हैं, हम तो करने जा रहे हैं फोर एट सिक्स का एलसीएम निकालो। क्या क्वेश्चन है हमारा, एलसीएम निकालना है फोर का, एट का और सिक्स का। तो बहुत ही सिंपल तरीका है, यहाँ पे फोर लिखो, यहाँ पे एट लिखो, यहाँ पे सिक्स लिखो। सबसे पहले दो से जाने दो, टू थ्री जा, सॉरी टू टू जा फोर, टू फोर जा एट और टू थ्री जा six.
टू से टू टू जा six
अभी भी टू से जाएगा, टू वन जा टू और टू टू जा फोर, थ्री को छोड़ दो, फिर टू से जाएगा, वन छोड़ दिया, वन छोड़ दिया और थ्री आ गया, और थ्री से जाएगा आंसर वन, वन और कितना वन।
वन
अब एलसीएम समेट करके लिख दीजिए, तो एलसीएम इक्वल्स टू हो गया कितना, two into two into two into three, answer two to ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा कितना होगा ट्वेंटी फोर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका बेटा ट्वेंटी फोर। कितना होगा करेक्ट आंसर ट्वेंटी फोर। बट यहाँ पर याद रखिए मैंने आपसे एलसीएम पूछा है, क्या पूछा है, एलसीएम, ठीक है ना, यस।
एलसीएम
तो ये आपकी बुक वाला क्वेश्चन नहीं है, मैंने सेपरेट क्वेश्चन बनाया है। आपकी बुक का क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ। आपकी बुक का क्वेश्चन क्या है, आपकी बुक का क्वेश्चन मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे। देखिए क्वेश्चन कह रहा है which number, which number is a multiple, which number is a multiple of four, of the number four, eight and six. इनमें से कौन सा नंबर फोर का मल्टीपल है, एट का मल्टीपल है, सिक्स का मल्टीपल है। फोर का मल्टीपल मतलब फोर की टेबल में आएगा, एट का मल्टीपल मतलब एट की भी टेबल में आएगा, और सिक्स का मल्टीपल मतलब सिक्स की टेबल में भी आएगा। मतलब ऐसा कौन सा नंबर है जो चार की टेबल में भी आपको मिलेगा, आठ की टेबल में भी आपको मिलेगा और छः की टेबल में भी आपको मिलेगा।
मिलेगा
उस नंबर का आपको पता लगाना है। इन लोगों ने लीस्ट नहीं पूछा है, लीस्ट अगर पूछा होता तो अपन ना ना लीस्ट नंबर अभी टू कहाँ निकाला, अपन ने निकाला ना least number, least LCM.
तो टू होता twenty four Twenty
LCM कितना था ट्वेंटी फोर, कितना था twenty four.
twenty
तो सबसे छोटा नंबर जो इनकी टेबल में कॉमन मिल रहा था, इसमें भी क्या था ट्वेंटी फोर, इसमें भी क्या था ट्वेंटी फोर, और इसमें भी क्या रहा होगा ट्वेंटी फोर। इसलिए इसका एलसीएम जो आ गया वो कितना आया है ट्वेंटी फोर आ गया है। बट अभी कह रहा है कि वो नंबर जो तीनों की टेबल में आएगा, जो तीनों के टेबल में आएगा। अब देखिए इस, इस क्वेश्चन को आप बिना ऑप्शन के नहीं कर सकते हैं, इस क्वेश्चन को आप बिना ऑप्शन के नहीं कर सकते हैं। आपको वन बाई वन सारे ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे, कौन सा नंबर आएगा। पहला ऑप्शन दिया है थ्री नाइन्टी सिक्स, क्या दिया थ्री नाइन्टी सिक्स। दूसरा ऑप्शन दिया है सिक्स सिक्सटी फोर, तीसरा ऑप्शन दिया है सिक्स नाइन्टी सिक्स और चौथा ऑप्शन दिया है फाइव फोर थ्री टू। कह रहा बताइए कौन सा नंबर इन तीनों की टेबल में आएगा, कौन सा नंबर इन तीनों की टेबल में आएगा। चार की भी टेबल में आएगा, आठ की भी टेबल में आएगा, छः की भी टेबल में आएगा, क्योंकि जो टेबल में आते हैं उनको हम बोलते हैं मल्टीपल। क्या बोलते हैं उनको हम?
multi
मल्टीपल, ठीक है ना। तो चलिए देखो लॉजिक क्या कहता है। लॉजिक ये कहता है कि आप हर नंबर को चार से डिवाइड करो, क्योंकि चार की टेबल में आएगा तो किससे डिवाइड होगा, चार से।
divisible रूल नहीं है।
डिविजिबिलिटी रूल, एक मिनट, अगर चार की टेबल में आएगा तो किससे डिवाइड होगा? चार से। छः की टेबल में आएगा तो किससे डिवाइड होगा? छः से। आठ की टेबल में आएगा तो किससे डिवाइड होगा? आठ से। मतलब आप हर नंबर को चार से, छः से, आठ से डिवाइड करके देखो, ऐसा कौन सा नंबर है जो तीनों से डिवाइड हो रहा, चार से भी डिवाइड हो रहा, छः से भी डिवाइड हो रहा और आठ से भी डिवाइड हो रहा। तो ऐसा नंबर जो तीनों से डिवाइड हो जाएगा वही हमारा आंसर होगा। बहुत समय लगने वाला, लगेगा कि नहीं लगेगा? क्योंकि हर नंबर को चार से भी करना है, हर नंबर को छः से भी करना है, हर नंबर को आठ से भी करना है।
करना।
तो आपको सभी नंबर को डिवाइड करके देखना है और बताना है कि कौन सा नंबर जो होगा तीनों से डिवाइड हो जाएगा और तीनों की मल्टीपल होगा, क्योंकि डिवाइड हो जाएगा तो वो तीनों का क्या कहलाएगा? मल्टीपल। और कोई तरीका है इसको करने का?
डिविजिबिलिटी रूल
हाँ, दूसरा तरीका यह है कि अगर आपको डिविजिबिलिटी रूल पता है तो आप देख करके ही डिवाइड कर सकते हैं, बिना डिवाइड करे आप पता लगा सकते हैं कि ये चार से डिवाइड है कि नहीं है। जैसे ये देखिए, ये नंबर है डिविजिबिलिटी रूल का। मैंने चार का डिविजिबिलिटी रूल क्या बताया था कि अगर लास्ट के दो नंबर फोर से डिवाइड हो जाएँगे तो देखिए ये 96 है लास्ट के दो नंबर, मैंने फोर से डिवाइड किया तो फोर टू जा एट, ओके, और देखिए वन बचा सिक्सटीन और फोर फोर जा सिक्सटीन, बिल्कुल मतलब ये फोर से तो डिवाइड हो गया, फोर से डिवाइड हो गया भाई, फोर की बारी तो हो गई।
फोर से डिवाइड फोर टू जा एट वन बचा
ओके, अब बारी है किसकी? सिक्स की। अब बारी किसकी है?
सिक्स
सिक्स की। तो सिक्स का भी डिविजिबिलिटी रूल आपको पता होना चाहिए, फिर उसके बाद आपको एट का भी डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए, तो थोड़ी आप जल्दी कर लेंगे, है ना, जल्दी जल्दी देख लेंगे। और भी छोटी एक मेथड है बच्चों, मैं आपको बता रहा हूँ। और छोटी मेथड ये है कि जो आपने फोर एट सिक्स निकाला है उसका एलसीएम कितना आया? ट्वेंटी।
four
आप देखो ट्वेंटी फोर से कौन डिवाइड हो रहा है, जो ट्वेंटी फोर से डिवाइड हो जाएगा वही आंसर होगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि ट्वेंटी फोर से भला कौन सा आंसर डिवाइड हो रहा है ना। वन बाई वन करके हम देखते हैं कि ट्वेंटी फोर से भला कौन सा डिवाइड हो रहा है। एक एक करके देखेंगे कि ट्वेंटी फोर से कौन सा डिवाइड हो रहा है, जो ट्वेंटी फोर से डिवाइड हो जाएगा वही हमारा आंसर होगा। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले मैं लेता हूं आपको 396 को 24 से डिवाइड करता हूं, तो 24 डिवाइडेड बाई 396।
three ninety six
भाई जो अलग अलग तीनों से डिवाइड होगा वो एलसीएम से भी डिवाइड होगा, रूल को याद कर लो। जो तीनों से अलग अलग डिवाइड होगा वो किससे डिवाइड होगा?
L
एलसीएम से भी। तो बेस्ट है तीनों का एलसीएम निकालो। अब देखो भाई साहब, अच्छा तुम कह रहे थे ना कि दो से भी, छः से भी, आठ से भी, तो जो दो छः आठ सबसे होगा वो मुझसे भी होगा। मैं कौन हूँ? एलसीएम। एलसीएम से डिवाइड करो। चलो देखो ट्वेंटी फोर वन या ट्वेंटी फोर, बोलो हाँ।
हाँ
नाइन में से फोर गए कितना आया? फाइव, और थ्री में से टू गए वन, और यहाँ पे कितना आ गया?
five one
सिक्स आ गया। चलिए ट्वेंटी फोर की टेबल पढ़ता हूँ मैं, कितने टाइम्स पढ़ लूँ? ट्वेंटी फोर की table four times. Twenty four multiply by कितना? फोर।
four five
फोर फोर जा सिक्सटीन, कैरी कितनी आई? वन। फोर टू जा एट और एट प्लस वन कितना?
nine
नाइन आ गया। भाई नहीं हो पाया। चलो और आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी फोर की टेबल कितने बार? सिक्स टाइम पढ़ता हूँ। कितने बार?
सिक्स टाइम, ठीक है ना। फिर सेवन टाइम पढ़ूँगा तो ट्वेंटी फोर इंटू सिक्स, देखिए सिक्स फोर जा Twenty four और ट्वेंटी फोर का four carry I two, six to जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू कितना हो गया one Forty four.
Twenty four. One forty four.
अरे मुझे नहीं लग रहा अब डिवाइड होगा, क्योंकि अगली बार मैं सेवन बार करूँगा तो सेवन बार में बहुत बड़ा चला जाएगा। बोलो यस और नो?
हाँ।
नहीं है, चलो करके देख लेता हूँ। Twenty four into seven, seven four जा ट्वेंटी एट आ गया।
आएगा आएगा।
हाँ कितने बार में?
ए नहीं आएगा नहीं आएगा।
देखिए सेवन फोर जा ट्वेंटी एट है, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, एट आ गया, मतलब ये डिवाइड हो नहीं सकता, भूल जाओ, मतलब गया। ऑप्शन ए कभी आंसर हो नहीं सकता क्योंकि इसको 24 डिवाइड नहीं कर रहा है।
नहीं।
चलिए अगला देखते हैं, इसको 24 डिवाइड नहीं कर पाया है और देखते हैं क्या 664 में 24 डिवाइड कर देगा। देखते हैं कि 664 डिवाइड कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है 24 को, 24 डिवाइड कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा 64 को, 664 को, सॉरी 24, 24 की टेबल पढ़ता हूँ, 24 वन जा 24, 24 टू जा 48, 24 थ्री जा 72, तो टू बार जाएगा, इसीलिए कहता हूँ 25 तक की टेबल याद कर लो, बहुत काम में आएगी। 24 टू जा कितना होता है 48, 48 भाई, है ना, टू फोर जा एट होता है ना, यस। देखिए सिक्स में से एट, सिक्सटीन में से एट का कितना हो गया, एट ही हो गया, और ये क्या बच गया, ये अपने पास फाइव बच गया, फाइव में से वन गया कितना, फोर में से क्या फाइव, सिक्स में से फाइव गए, फाइव में से फोर गया कितना वन, और यहाँ पे कितना आ गया वन एट्टी फोर।
सिक्स
चलो अब ट्वेंटी फोर को देखते हैं भाई कितने बार जाएगा। ट्वेंटी फोर को मैं करता हूँ कितने बार, सिक्स टाइम्स। कितने टाइम्स करता हूँ, six times, seven times, eight times, nine times, मुझे नहीं लग रहा किसी बार भी जाएगा।
six
बताइए सिक्स टाइम्स कर रहा हूँ तो देखो कितना आ रहा है, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, बोलो हाँ फोर आ गया, टू कैरी आ गई, सिक्स टू या ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वो फोर, वन फोर्टी फोर आ गया, ठीक है ना।
फोर बहुत छोटा है।
हाँ अगला फिर करूँगा तो थोड़ा बड़ा आ जाएगा, सेवन बार करूँगा तो एट आ जाता है यूनिट प्लेस पे, आठ बार करूँगा तो एट फोर या थर्टी टू आ जाएगा, मतलब टू आ जाएगा।
नहीं इससे थोड़ा बड़ा आएगा लेकिन वन एट्टी फोर से शायद छोटा है।
हाँ बट वो डिवाइड नहीं हो रहा है, बट वो डिवाइड नहीं हो रहा, पूरा पूरा डिवाइड नहीं जा रहा।
हाँ नहीं।
तो चलिए अगले ऑप्शन पे चेक करता हूँ, सिक्स नाइन्टी सिक्स पे। किस पे चेक करता हूँ, सिक्स नाइन्टी सिक्स पे।
सिक्स नाइन
मुझे लग रहा है कि शायद ये डिवाइड हो जाना चाहिए। चलिए देखिए सिक्स नाइन्टी सिक्स पे डिवाइड करता हूँ ट्वेंटी फोर से, तो ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट, ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू, मतलब टू बार फोर्टी एट, नौ में से आठ गए एक, और यहाँ पर कितना बच गया बोलो दो, और यहाँ पर कितना आ गया छः,
टू वन सिक्स थोड़ा ज़्यादा
टू हंड्रेड सिक्सटीन आ चुका है। चलिए अब ट्वेंटी फोर में मैं कितने का मल्टीप्लाई कर दूं भाई, एट का, एट का मल्टीप्लाई करता हूं।
एट का।
देखिए कुछ गलत तो नहीं किया, चौबीस गुण चौबीस गुणे तीन बहत्तर, <clears throat> हाँ एट, चलिए वन नाइन्टी टू आ रहा है इसमें।
वन नाइन्टी टू आएगा।
अब मैं ट्वेंटी फोर में नाइन का मल्टीप्लाई करता हूँ, कितने का, नाइन का, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, बोलो यस, नाइन फोर जा thirty six, carry I three, nine to जा eighteen, eighteen plus two two one six, बिल्कुल सही बात है भाई, डिवाइड कर दिया इसने कितने बार में, नाइन बार में।
two one सिक्स हाँ ये सही है।
तो करेक्ट आंसर जो तीनों को डिवाइड करेगा, जो तीनों जिसको डिवाइड करेंगे वो क्या होगा, सिक्स नाइन्टी six, ठीक है ना।
सिक्स हंड्रेड नाइन्टी six
तो आप समझ सकते हैं आपका कितना मेहनत बचा लिया ट्वेंटी फोर, नहीं तो एक एक को डिवाइड करना पड़ता, बहुत मेहनत लगती लगती ना।
चलिए तो इस तरीके से दोस्तों ये थी आज की हमारी सुपर मेगा क्लास जिसको हमने शूट किया है नवोदय विद्यालय संगठन और आपकी जो आर्मी स्कूल्स होते हैं, जो आपके सैनिक विद्यालय होते हैं, इसके अलावा जो विद्यार्थी वेरियस स्टेट एग्जामिनेशन, पटवारी परीक्षा और विभिन्न प्रकार की परीक्षाएँ कर रहे हैं, उनके लिए भी ये क्लास बहुत उपयोगी है। तो ऐसे ही लेक्चर आते रहेंगे, हमको सपोर्ट कीजिए। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Have a nice day, bye bye, जय हिंद, जय भारत।